मेरे साथ सभी लोग बोले भारत माता की। मंच पर उपस्थित देश के मानव संसाधन विकास मंत्री श्रीमान रमेश पोखरियाल जी, Delhi के उपराज्यपाल श्री अनिल बैजल जी, मंच पर उपस्थित श्रीमान हरदीप सिंह जी पुरी जी, मेरे साथी गृह मंत्री गृह राज्य मंत्री श्री किशन रेड्डी जी, श्री किरण रिजिजू जी, श्री आर के सिंह जी, भारत के गृह सचिव श्री अजय कुमार भल्ला जी, और आज के कार्यक्रम में इतनी भोर में आए हुए प्यारे भाइयों बहनों, आप सभी को और समग्र देश को मैं आज राष्ट्रीय एकता दिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और आप सबको आज एकता दिन के कार्यक्रम में आप सबका स्वागत भी करता हूं। मित्रों, आज इकतीस अक्टूबर सरदार पटेल की जन्म जयंती है और सरदार पटेल की जयंती को हम एकता दिन के रूप में मनाते हैं। देश के प्रथम गृह मंत्री, लौह पुरुष, और जिनके कारण भारत का ये स्वरूप आज हमारे सामने है, दुनिया पर है, और एक प्रकार से अखंड भारत का अस्तित्व जिनके कारण आया, जिन्होंने भारत को एक करने का काम किया, वो सरदार पटेल जी को आज हम सब कृतज्ञता के साथ याद कर कर उनके ही गुणों में से कुछ प्राप्त कर कर देश को एक और अखंडित रखने के लिए आगे बढ़ते हैं। आज मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से समग्र देश की ओर से देश के प्रथम गृह मंत्री लौह पुरुष आदरणीय सरदार पटेल जी को बहुत भाव के साथ श्रद्धांजलि देकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। आज हमारे सामने एक भारत माता का मानचित्र चित्र है, देश का एक नक्शा जो हमें दिखाई पड़ता है, वो एक भारत आज हम जो देख रहे हैं वो केवल और केवल सरदार पटेल के कारण था। देश आजाद होने के बाद साढ़े पांच सौ से ज्यादा रियासतों में देश को बांटने का काम अंग्रेजों ने किया। पूरी दुनिया और पूरा देश उस वक्त मानता था कि भारत को आजादी तो मिली मगर भारत बिखर जाएगा। कोई देश का अस्तित्व साढ़े पांच सौ से ज्यादा टुकड़ों के अंदर कैसे बन सकता है? कोई नया देश, आजाद हुआ देश पांच सौ पचास टुकड़ों में कैसे पनप सकता है, कैसे अपनी गति प्राप्त कर सकता है? और ये बहुत बड़ी समस्या उस वक्त दिखाई पड़ती थी। और उस वक्त महात्मा गांधी जी ने निर्णय किया कि देश की सभी रियासतों को एक कर कर एक संघ राज्य भारत बनाने का काम देश के प्रथम गृह मंत्री सरदार पटेल को दिया जाए। और मित्रों, उसी दिन से जब तक पूरा देश एक नहीं हुआ, अहर्निश इतनी आयु के अंदर दिन रात देखे बगैर कुनेह और दृढ़ता के साथ सभी रियासतों को एक के बाद एक के बाद एक जोड़ने का काम किया। कई कई प्रकार की दिक्कतें भी आई, हम सबको मालूम है। जूनागढ़ हो, हैदराबाद हो, लक्षद्वीप हो, कई दिक्कतों को पार कर कर सरदार पटेल के नेतृत्व में एक भारत बनने का काम हुआ। आज पूरा देश कृतज्ञता के साथ सरदार पटेल को इसलिए याद कर रहा है कि आज हमारे देश का जो स्वरूप है सरदार पटेल के कारण ही। जब गांधी जी ने पूरा काम समाप्त हुआ तब इन्होंने सरदार को पत्र लिखा। रियासतों की समस्या इतनी जटिल थी, इतनी बड़ी थी कि सरदार आपके अलावे इसको कोई और नहीं कर सकता था। आपने देश को एक कर कर भारत की सबसे बड़ी सेवा करने का काम किया है। मित्रों, आज हम सरदार जयंती के दिन देश भर में एकता दौड़ कर कर एकता के प्रति देशवासियों की प्रतिबद्धता फिर से व्यक्त करते हैं। आज यहां पर हजारों हजारों की संख्या में आप उपस्थित हैं और देश भर में इसी समय पर हर नगर में, हर शहर में, हर गांव में, हर चौराहे पर ये एकता दौड़ का आयोजन किया जाता है। एकता दौड़ की शुरुआत आज के हमारे प्रधानमंत्री और उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने शुरुआत की थी और तभी से सरदार पटेल को याद कर कर देश की एकता और अखंडता के लिए हम सब अपने आप को पुनः समर्पित करते हैं। मित्रों, सरदार पटेल ने आजादी के बाद पांच सौ पचास देसी रियासतों को एक कर कर देश को अखंड बनाया, परंतु एक कसक छूट गई थी, जम्मू और कश्मीर। जम्मू और कश्मीर का भारत के अंदर विलीनीकरण तो हुआ, भारतीय संघ के साथ विलीनीकरण तो हुआ, मगर धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के कारण जम्मू कश्मीर जैसे एक हमारे लिए समस्या बनकर रह गया। पूरे सत्तर साल हो गए, किसी ने धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को छूना भी मुनासिब नहीं समझा। दो हज़ार उन्नीस में देश की जनता ने फिर से एक बार हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को देश की बागडोर सौंपी और पूर्ण बहुमत के साथ सौंपी। और पांच अगस्त वो दिन है जिस दिन देश की पार्लियामेंट ने धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को हटाकर सरदार साहब का अधूरा स्वप्न पूरा करने का काम किया। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सरदार साहब का जो अधूरा स्वप्न रह गया था, वो अधूरे स्वप्न को पूरा करने का काम किया है। धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को रिपील कर कर, उसको निकालकर कश्मीर को भारत के साथ हमेशा के लिए जोड़ने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और मित्रों, मैं आज एक फिर से आप सबको बताना चाहता हूं कि धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए देश के अंदर आतंकवाद की एंट्री का गेटवे बनी हुई थी। इसको वो गेटवे को रुक जाओ कर कर एक फाटक लगाने का काम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। मित्रों, आज हम जब सरदार पटेल जी को याद कर रहे हैं, आज हमारी देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा जी की भी पुण्यतिथि है। आज हम सब उनको भी श्रद्धांजलि देते हैं। और आज मैं जब सरदार को श्रद्धांजलि देने के लिए, सरदार के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए हम सब यहाँ एकत्रित हुए, तब मैं बताना चाहता हूं कि सरदार पटेल को देश की आजादी के बाद कई सालों तक उनको उचित सम्मान नहीं मिला गया। उनको भारत रत्न देने की बात हो, उनका तैल चित्र लगाने की बात हो, उनके सम्मान में एक बड़ा स्मारक बनाने की बात हो, कई सालों तक उसको नजरअंदाज किया गया और सरदार को भुलाने के भी प्रयास किए गए। परंतु देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब उन्होंने देश के करोड़ों किसानों से अपने खेत में से जो औजार उन्होंने उपयोग कर दिए हैं उसका लोहा मांगने की शुरुआत की, क्योंकि सरदार पटेल साच अर्थ में देश के किसानों के प्रतिनिधि थे। उनको जो सरदार की उपाधि मिली वो भी लगान के खिलाफ, बारदोली में जो उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ सत्याग्रह किया, किसानों के लिए सत्याग्रह किया, उसी के कारण वल्लभ भाई को सरदार की उपाधि मिली थी। और देश भर के करोड़ों किसानों के पास पास से लोहा मंगाकर, देश के हर गांव की मिट्टी मंगाकर, देश की हर नदियों का जल मंगाकर नरेंद्र भाई ने आज एक अद्भुत स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात में केवड़िया कॉलोनी में बनाने का काम किया है, जो दुनिया में सबसे ऊंची मूर्ति, एक सौ बयासी मीटर ऊंचे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को बनाकर देश के प्रधानमंत्री जी ने सरदार साहब को उचित सम्मान देकर विश्व के सामने उनके काम को रखने का काम किया है। और आज कुछ समय के बाद वहीं पर प्रधानमंत्री जी केवड़िया कॉलोनी गुजरात के अंदर सरदार पटेल को श्रद्धांजलि देने का और पूरे देश की ओर से उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने का कार्यक्रम करने वाले हैं। मित्रों, आज मोदी जी के नेतृत्व में देश दुनिया में सबसे आगे बढ़ने के लिए तैयार है। सबसे तेज अर्थव्यवस्था बनने के बाद मोदी जी ने हमारे सामने संकल्प रखा है कि दो हज़ार चौबीस तक हम पांच ट्रिलियन इकोनो ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनकर दुनिया की सबसे बड़े अर्थतंत्रों की सूची में हमारा नाम शुमार करेंगे। और आज जब देश का साठ प्रतिशत से ज्यादा जनसंख्या युवा है, उस वक्त मोदी जी ने जो नए भारत की कल्पना करी है उसको हम चरितार्थ करने के लिए एकता दिन के दिन शपथ लेकर सरदार साहब के प्रति कृतज्ञता भी व्यक्त करेंगे और देश की एकता और अखंडता के लिए अपने आप को पुनः समर्पित करेंगे। आज हजारों की संख्या में लोग यहां पर उपस्थित है, दिव्यांगजन भी आए हैं, जाने माने खिलाड़ी भी आए हैं, गणमान्य व्यक्ति भी आए हैं, कई राजनेता भी आए हैं। मैं सभी का आज के एकता दिन के कार्यक्रम में हृदय से स्वागत करता हूं और हम सब मिलकर मोदी जी के नेतृत्व में देश को आगे बढ़ाने का संकल्प ले, ऐसी अपील भी करता हूं। मेरे साथ फिर से एक बार बोलिए, भारत माता की, भारत माता की।
कोटि कोटि धन्यवाद माननीय आपका। आपसे निवेदन है माननीय कि कृपया हम सबको राष्ट्रीय एकता
हम सभी मोदी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ें, ये कामना के
सभी लोग अपने
दिवस की
साथ अपना संबोधन जो है वो उन्होंने अभी अभी समाप्त किया है।
अपने स्थान पर जरा खड़े हो जाएं।
माननीय गृह मंत्री जी शपथ दिलवाएंगे।
मैं सत्यनिष्ठा से शपथ लेता हूं कि मैं राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए स्वयं को समर्पित करूंगा और अपने देशवासियों के बीच यह संदेश फैलाने का भी भरसक प्रयास करूंगा। मैं यह शपथ अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूं, जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता एवं कार्यों द्वारा संभव बनाया जा सका। मैं अपने देश की आंतरिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपना योगदान करने का भी सत्यनिष्ठा से संकल्प करता हूं।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय। अब हमारा आपसे विनम्र निवेदन है कि कृपया।